नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कविताराना कोरोना से दुनिया तरस्ता है लेकिन इस वारिस ने हर इंसान को कही ना कही बंदला है किसी को अच्छा बनाया तो किसी को पुरा किसी ने इस वक्त का किसी अच्छे काम में प्रयोग किया तो किसी ने जिंदगी में तुक्के से मिले गए खाली समय को भी गवा दिया यानि सिर्फ कोरोना से पुरा ही नहीं हुआ बलकि किसी का भला भी हुआ है अब 51 सार के मोहमद नूरेदीन की बात कले तो वो पिछले 33 सार से दसवी की परिक्षा में फेल हो रहे थी लेकिन इस बार उन्होंने दसवी की परिक्षा पास कर लिए 33 सार तक मोहमद नूरेदीन के फेल होने की वज़े उनका अंग्रेजी में हाथ तंग होना था लेकिन इस सार कोरोना ने उन्हें पास करा दिया ऐसा उनका खुद का कहना है 33 साल से लगातार फेल होते रहे लेकिन नूरेदीन ने हार नहीं मानी और इस सार का ने सभी छात्रों को पास करने का फैसला लिया तो फाइदा नूरेदीन का भी हो गया हैदराबाद के रहने वाले नूरेदीन बताते हैं कि मैं 1987 से दसवी की परिक्षा लगातार दे रहा हूं मैं अंग्रेजी में कमजोर हूँ और इसलिए इसमें फेल हो जा रहा था मैं 1987 से एक्जाम देते आया है मनली इंग्लिश में फेल हो आता हूँ फेल होने की वजह ये गे मैं इंगलीष वो रको भुशिश्किल होती थी इंगलीष निया ती थी तो जब मैं लगूट सुपस्वाइब शुल्ष। फड़ाने वाला नहीं मिलता था तो मैं अपना जो है किता हो सके भी कोशिश से किसे भी कोशिश करके मैं पढ़ता था पढ़ता तो माक्स माक्स भूत कम आते थे मेरे को 30-30-25-30 ऐसा आते रहे तो फिर मैं फिर डेट आ जाती थी फिर अफलाई करता था आई निवल के लिए सफलिमेंटरी के लिए ऐसा करते करते फिर मैं देते रहा एक्जाम जो है 33 बार तक मैं एक्जाम देते रहा और लगाता दिया इसलिए के नवकरी के वासे मैं कोशिश कराए और मेरे कुछ जो है किसी का सपोर्ट नहीं था कोई मेरे को मदद ने करे और कुछी को जो है मेरे को पैसा भी देखे भी पास करो बोले मैं को इसलिए खुश हुई के करोना जो जो चल रहा अभी जो मार्ट से अभी तक मैं एक्जाम के लिए फीज की डेट बन दिया मोला यह लास्ट है अब तो मैं देता नहीं बोलके कोशिश करके मैं फीज बन दिया बनके क्या करा मैं बोला पूरे आल सब्जेट देना बोले यह इंग्लिश रुका दो बोले लोग पूरे भारत में बोर्ट परिक्षाओं में सभी को पास करने का पैसला लिया गया और ऐसे में नूरे दिन जैसे कई छात्र भी पास हो गए जो कोरना काल में खुद को खुश किस्मत मान रहे हैं